Excel VBA macro programming पे। और चंद्रशेखर जी, ये जो बैच है इसमें 2-3 क्लास हो चुकी है, तो हम इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं आज आपके साथ फॉर्म। इसकी हमने लास्ट क्लास में आपको एक फॉर्म के बारे में वीडियो दिया था, उसी पे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है सुभाष जी? जी हाँ, मैं रिकॉर्डिंग की परमिशन दे देता हूँ, आप भी रिकॉर्ड कर लीजिए Chandrashekhar ji, Alt+R press करके रिकॉर्ड कर सकते हैं। और मैं आप लोगों को म्यूट कर देता हूँ ताकि बैकग्राउंड से शोर ना आए। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक सिंपल सा data handling मेथड, मतलब एक शीट से दूसरे शीट में data हम किस तरीके से भेजेंगे, ये हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जैसे कि एक data है, data में मान लीजिए कि मेरा ये सीरियल नंबर है या फिर आईडी कर सकते हैं, आईडी है। उसके बाद यहाँ पे हम डेट डाल देते हैं, यहाँ पे हम टाइम डाल देते हैं, और यहाँ पे हम डाल देते हैं नेम और सिटी, और यहाँ पे अमाउंट, और यहाँ पे हम एक सिंपल सा हमने बनाया हुआ है। अब फॉर्म पे क्या है कि मैं फॉर्म पे यहाँ पे नेम, सिटी और अमाउंट सिंपल से बना रहा हूँ, फिर एक और एग्जांपल मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे क्या है कि मैं नेम डालूं, एक बटन आगे बनाऊंगा मैं, उस बटन पे क्लिक करूँ तो उस बटन पे क्लिक करते ही data एक के नीचे एक के नीचे हमारा कॉपी पेस्ट हो जाना चाहिए, राइट सर। चलिए इसके लिए माइक्रो बनाते हैं। तो यहाँ पे इंसर्ट करते हैं मॉड्यूल्स, और क्योंकि हम मॉड्यूल्स में सारा माइक्रो लिखते हैं, और यहाँ पे माइक्रो का नेम डिफाइन किया सेम। सबसे पहले हमें क्या करना है, जैसे यहाँ पे एक बटन बनेगा, मान लीजिए बटन मैं यहाँ से ले लेता हूँ, इंसर्ट कर लेता हूँ, एक आर्ट इंसर्ट सैप इंसर्ट कर लेता हूँ। चलिए, और इस सैप के ऊपर मैं एक अच्छा सा फॉर्म रख लेता हूँ, ब्लैक ही लेता हूँ, और यहाँ पे करता हूँ सेव, और इस पे लिखी हुई टेक्स्ट का अलाइनमेंट मैं डाल देता हूँ। तो अब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो ये data यहाँ पे सेव होना चाहिए इसमें, और सेव होने से मैं एक टाइम, उसका डेट और एक यूनिक आईडी यहाँ जनरेट करना चाहिए। तो सबसे पहले एक यूनिक आईडी जनरेट करेंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा dim ID as a long, और फिर हमने यहाँ पे लिखा कि ID equal to application dot worksheet function. अभी हमने ये ऐसा क्यों किया, तो इसके बारे में अभी मैं आपको तुरंत बताता हूँ, 2 मिनट दीजिए, बस एक कोड पूरा कर लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कैसा।
तो हमें क्या करना है कि एक यूनिक आईडी जनरेट करना है। जैसे कि अगर मान लीजिए 1 है तो फिर अगला आईडी 2 होना चाहिए। तो कैसे जनरेट करेंगे, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है मैक्स का। मैक्स का फॉर्मूला क्या करता है, पूरे कॉलम की मैक्सिमम नंबर देता है। तो ये मैक्सिमम नंबर 1 दिया तो अगला नंबर that plus 1 होगा, 2 होगा। तो यहाँ पे अगर 2 डाल दूंगा तो अगला नंबर 3 होगा, 3 डाल दूंगा तो 4 होगा, 4 डाल दूंगा तो 5, 5 डाल दूंगा तो 6। इस तरीके से हर बार एक नया नंबर देगा। तो ये जो मैक्स फॉर्मूला है, और क्वेश्चन ये आता है कि हम Excel में वीबीए में मैक्स को डायरेक्ट नहीं लगा सकते, और मैक्स को डायरेक्ट नहीं लगा सकते ये कैसे पता चलेगा मुझे? मैं यहाँ पे मैक्स अप्लाई करूंगा तो नीचे एक्सप्रेशन नहीं आएगा। नीचे एक्सप्रेशन नहीं आया मतलब कि ये फॉर्मूला वीबीए को डायरेक्ट सपोर्ट नहीं करता है। तो वीबीए को डायरेक्ट सपोर्ट करने वाले फॉर्मूला जैसे कि लेन का फॉर्मूला है, देखिए आ गया एक्सप्रेशन, आपके लेफ्ट का फॉर्मूला है एक्सप्रेशन, मिड का फॉर्मूला है। तो एक्सप्रेशन आ गया मतलब कि फॉर्मूला सपोर्ट कर रहा है। जब भी कोई फॉर्मूला लोड होता है वो एक वेरिएबल पे होता है। और वेरिएबल क्या है? एक टेम्पररी सेविंग लोकेशन इसको हम लोग कहते हैं। जैसे कि आप लोग अपने मैथमेटिक्स बनाते समय बोलते हैं ना कि x equal to 100, x equal to 100 करते हैं, तो जो आपका 100 होता है, आपका 100 होता है वो x पे स्टोर होता है, आगे जो x का मान है वो 100 हो जाता है। ओके सर, तो ये हमने कर दिया। अब मुझे एक के नीचे करना है data में, तो इसके लिए मैं क्या करूंगा कि सबसे नीचे, मतलब कि मैं सबसे पहले जाऊंगा A 65,000 पे, फिर यहां से कंट्रोल के साथ अप करूंगा तो यहां आ जाएगा, फिर एक सेल नीचे करूंगा और यहां पे 1 या 2 जो भी है आईडी पे स्टोर वो लिख दूंगा। तो उसके लिए यहाँ पे हम लिखेंगे रेंज A 65,000 dot and x up dot offset 1, 0 dot value equal to ID, ठीक है। लेकिन रेंज नहीं देना पड़ेगा क्योंकि हम जब क्लिक करेंगे तो उस समय तो हमारा फॉर्म एक्टिव होगा, तो क्लिक करते समय फॉर्म एक्टिव होगा तो फिर फॉर्म पे ही डाल देगा वो। तो हमें यहाँ पे data शीट का रेफरेंस देना पड़ेगा, जैसे कि हमने यहाँ दिया हुआ है ऐसे ही data शीट का रेफरेंस देना पड़ेगा हमें, कहाँ, रेंज से पहले। तो सुभाष जी एंड चंद्रशेखर जी, ये समझ में आ गया? कोई डाउट तो नहीं इसमें चंद्रशेखर जी आपको?
ओके, उसी तरीके से यहाँ पे हम इसको कॉपी करेंगे और नीचे पेस्ट करेंगे। ये क्या करेगा कि यहाँ पे 1 डाल देगा। अब अगला मुझे डेट डालना है, तो मैं नीचे 65,000 से ऊपर की तरफ आऊंगा। अब इस बार हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है, कॉमा 0 किया हुआ ना, तो ये कॉमा 0 होने से दिक्कत हो जाएगी। दिक्कत क्या होगी, दिक्कत ये होगा कि ये इसी के नीचे जो है डेट डाल देगा, लेकिन मुझे इसके नीचे नहीं इसके आगे डालना है। तो हमें ऑफसेट को बोलना होगा तो जीरो रो जीरो रहेगा, कॉलम को बढ़ाओ, और इस ID +1 के जगह पे मैं डेट डाल देता हूँ। बस ये ऐसे हमने कॉपी किया और ऑफसेट को बोला कि भाई अब जो है दूसरे कॉलम पे जाओ और डेट के जगह पे टाइम डालो। बट प्रॉब्लम ये है कि Excel में टाइम के लिए कोई फॉर्मूला नहीं है, Excel में टाइम के लिए कोई फॉर्मूला नहीं है। तो क्या करेंगे इसके लिए, तो इसके लिए यहाँ पे डालेंगे नाउ का फॉर्मूला, now sorry now लेकिन डेट एंड टाइम दोनों देता है, तो इसको फॉर्मेट में डालेंगे, फॉर्मेट now, और यहाँ पे हम डालेंगे और फॉर्मेट क्या है, तो जैसे कि आप अपने Excel में नाउ का फॉर्मूला डालते हैं तो क्या करता है, डेट एंड टाइम आ जाता है। तो हमारे पास टेक्स्ट का फॉर्मूला होता है कि इसमें हम डालते हैं कि भाई our, minute and second, एक कस्टम फॉर्मेटिंग डालते हैं तो टाइम निकल कर आ जाता है। तो सेम मेथड यहाँ डाला है कि क्या है कि टेक्स्ट फॉर्मूला VBA को सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, तो इसलिए हमने यहाँ पे फॉर्मेट डाला, टेक्स्ट जैसा फॉर्मूला ये हमारा होता है, उसको हमने यहाँ डाल दिया। ओके, तो ये आपका यहाँ पे डेट डल गई, अब यहाँ पे टाइम डल गया। अब बाकी नेम डालना है जो कि फॉर्म के B2, B5 and B8 में है। तो यहाँ पे फिर हम इसी कोड को कॉपी करते हैं और नीचे पेस्ट करते हैं। अब इस 3 के जगह पे, 3 के जगह पे हम यहाँ पे 2 के जगह पे 3 देता हूँ और यहाँ फॉर्मेट के जगह पे देता हूँ रेंज B3 dot value. अब आप बोलेंगे सर यहाँ तो मैंने सीट का रेफरेंस दिया है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ B3 क्यों किया? तो रीजन ये है कि यहाँ पे सीट नेम देने की जरूरत नहीं, क्योंकि कोड तब रन होगा जब मैं बटन पे क्लिक करूंगा, और बटन पे क्लिक करने के लिए जाहिर सी बात है हमें फॉर्म को तो एक्टिवेट करना पड़ेगा ना।
क्या सर? इसलिए या इसके आगे आप सीट फॉर्म दे सकते हो, सीट्स, और इसके अंदर आप फॉर्म दे सकते हो, पर जरूरत नहीं है और देने से भी कोई नुकसान नहीं है। फिर यहाँ पे मैं करता हूँ 4 और फिर यहाँ हम B3 की जगह पे B5 और यहाँ पे हमारा आ जाता है 5 और यहाँ पे B8, तो तीनों data ऐड हो गया, तो B5 and B8। लेकिन ये data सेव हो गया, ये पता कैसे चलेगा? तो इसके लिए एक मैसेज की देना होगा MSG box, और इसमें हमने दे दिया कि your data, right sir, इसमें ब्रैकेट नहीं पड़ता है, माफ कीजिएगा मैंने गलत कर दिया। और उसके बाद यहाँ जो है उसको खाली भी तो करना पड़ेगा, तो मल्टी सेल सिलेक्शन वाले मेथड को यहाँ अपनाते हुए मैं डाल दूंगा B3, B5 B5, B8 dot clear contents. Okay, अब मैं इस बटन पे अप्लाई करने के लिए राइट क्लिक करूंगा और यहाँ करूंगा असाइन मैक्रो, और फिर यहाँ सेंड वाले मैक्रो को सेलेक्ट कर लूंगा। अब मैं यहाँ पे देता हूँ पूजा, सिटी में दिल्ली और अमाउंट में अमाउंट दे दिया, और जैसे सेव पे क्लिक किया मुझे दिया जो data है जो सेव, और यहाँ से data क्लियर हो गया। और डेट में यहाँ नेम नहीं आया सर, नेम ना आने के पीछे रीजन है कि हमने यहाँ पे B3 कर दिया है जबकि B2 होना चाहिए था। ठीक है, दोबारा एक बार एंट्री करते हैं। अब यहाँ पे पूजा ही रहने देते हैं नेम, सिटी में पुणे और अमाउंट हम यहाँ डाल देते हैं। अब यहाँ पे इसको सेव करता हूँ। ओके, तो हर बार एंट्री इसके नीचे, इसके नीचे, इसके नीचे सेव होगी। अब बताइए आप लोगों को इसमें कंफ्यूजन क्या है? और चंद्रशेखर जी आपको कोई डाउट है?
फॉर्मेट एक फॉर्मूला है। देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो चीज है। मैक्स आपको सब दिख रहा है, मैक्स एक फंक्शन है, वो भी Excel का फंक्शन है। तो Excel का फंक्शन को डायरेक्ट हम लोड नहीं कर सकते, इसके लिए हमें पूरा पाथ देना पड़ेगा। और जब कोई फॉर्मूला लगता है तो कहीं ना कहीं लगता है, उसका रिजल्ट तो ये स्टोर होना चाहिए ना, तो इसके रिजल्ट को हमने आईडी पे स्टोर करवाया, राइट। तो उसी तरीके से हमारा ये फॉर्मेट भी फॉर्मूला है, लेकिन वीबीए का फॉर्मूला है। जैसे Excel में भी मैं बताया आपको टेक्स्ट फॉर्मूला क्या करता है, हाँ जो भी आप देखिए कस्टम फॉर्मेटिंग वाली जो भी कोड यहाँ डालते हो उस कोड के बिहाफ पे फॉर्मेटेड वैल्यू को अलग करता है। तो ये नाउ में से टाइम को अलग करेगा, वो भी टाइम फॉर्मेट में। और कहाँ स्टोर करेगा, क्योंकि ये भी एक फॉर्मूला है तो स्टोरेज पॉइंट चाहिए, तो ये इस लोकेशन पे ऐड करेगा, स्टोर करेगा, ठीक है। नहीं, बेसिकली मैक्स क्या है फॉर्मूला, इससे पहले आपको जानना होगा कि मैक्स फॉर्मूला क्या करता है। तो क्या रिटर्न करता है, नंबर रिटर्न करता है। तो नंबर रिटर्न करता है तो इस नंबर को आप कैसे स्ट्रिंग में स्टोर करा देंगे? अगर आप स्टोर करवा भी दिया तो क्या लग रहा है फिर ये मैथमेटिकल कैलकुलेशन होगी नहीं ना। स्ट्रिंग मतलब होता है, सुनिए, स्ट्रिंग का मतलब होता है टेक्स्ट, ABCD। क्या इंटीजर में सिर्फ नंबर आता है, वो भी 35,000 से नीचे, 32,000 से नीचे। लॉन्ग पे आता है तो उसका भी एक लिमिटेड है, 8 डिजिट तक का लिमिटेशन होता है। ये हम आपको पढ़ाएंगे, अभी हमने पढ़ाया नहीं है इसको। फिलहाल आप डिफाइन भी, फिलहाल आप वेरिएंट दिया तो वेरिएबल वेरिएंट है। अब इसको जो है समझ में आ गया आपको। अब आगे, अब इसको जब पढ़ाऊंगा तो इसमें हम आगे बात करते हैं, इसमें अगली टॉपिक पर बात करते हैं। चलिए, तो अगला टॉपिक हमारा इसमें है।